मैं तो उन बच्चों को बोलना चाहता हूं कि आप क्विट मत करिएगा, जो भी बच्चा देख रहा है अभी आप क्विट मत करिए। अभी आपके पास आठ से दस दिन जो भी बचा हुआ है, व्हाट एवर कॉल कर लो आप, सात दिन आठ दिन, क्विट नहीं करना। आपको यूट्यूब पे सारी क्लासेस अवेलेबल है, यूट्यूब पे कर सकते हो। अगर यूट्यूब पे आपको सिस्टमेटिक नहीं लग रहा, जिन बच्चों ने अभी पढ़ना स्टार्ट किया है, मैं कहूँगा कि वो क्या करें, वो नॉर्मल कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उससे एक फ़ायदा होगा। मैं आपके लिए इतना कर सकता हूँ कि इसकी वैलिडिटी एक साल की करा देता हूँ मैं आपके लिए, जिससे होगा क्या, आप एक रिस्क तो ले ही रहे हैं। रिस्क के केस के अंदर आप अभी पढ़ेंगे, आप सोच रहे हैं कि पेपर को दें ना दें, इससे अच्छा थोड़ा पढ़ के दे देंगे। अगर नहीं भी होता तो अगली क्लास मैं लाइव पढ़ाऊंगा, जिसका कोई चार्ज नहीं ले रहा मैं आपसे, ठीक है ना। और एप्लीकेशन पे सारी के सारी क्लासेस होंगी। तो ये चीज़ें मैं आपको बस बताना चाह रहा था कि आप एक अच्छे तरीके से स्टडी कर लीजिए। अगर आपका कुछ भी क्वेरी आता है, कुछ भी डाउट होता है, उसके लिए डेडिकेटेड नंबर रहता है। अगर बाय करने में कोई दिक्कत आ रहा है, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उसके हिसाब से आप करिए। क्या इंपॉर्टेंट है जिसको बिल्कुल नहीं छोड़ना है कॉस्ट के अंदर, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो मैं कॉस्ट का CHAPTER वाइज एक बार इंपॉर्टेंट टॉपिक बताता जाऊंगा। सर कॉस्ट शीट, एक तो न्यू कॉस्ट शीट को मत छोड़िएगा, जिसके अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट खर्चे आ जाते हैं। दूसरा, जिसके अंदर परसेंटेज प्रॉफिट गिवन होता है, परसेंटेज प्रॉफिट गिवन होता है कॉस्ट के ऊपर इतने परसेंटेज, इतने प्रॉफिट, इस तरीके से। तीसरा, कॉस्ट शीट में क्या नहीं छोड़ना, जब आपको क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू निकालना पड़ता है। ये है कॉस्ट शीट के अंदर तीन टॉपिक जिसको एकदम भी नजरअंदाज नहीं करना है और आपको करना है। मैं टॉपिक वाइज बताता जा रहा हूं। आ जाइए सर, मटेरियल में क्या करें। मटेरियल के अंदर थ्योरी भी आएगा इसमें से। एक तो सर आपको LIFO, FIFO and weighted average को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। तीन, एक कोई आप एक कर लेते हो तो मैंने ज्यादा क्वेश्चंस भी नहीं कराए और आपने फर्स्ट ईयर में भी पढ़ा है तो इसमें आपको ज्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ता, लेकिन इसको नहीं क्विट करना। दूसरा, level of inventory, level of inventory नहीं छोड़ना, जो कि minimum level, maximum level, reorder level, एक ये बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है आपको। तीसरा, ईओक्यू जो लेस देन मोर देन वाला था, लेस देन वाला एंड मोर देन वाला, और प्लस जिसके अंदर आपको बल्क में डिस्काउंट मिलता है, बल्क में डिस्काउंट के हम ये यूनिट कर रहे हैं, इतने में हमें एक्सेप्ट करना चाहिए। ये सारे के सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, इनके कम से कम आपको दो दो क्वेश्चंस कर लेने चाहिए एग्जाम से पहले। अगर कर लेते हो तो ये आपका पूरा का पूरा CHAPTER हो जाता है। मैं अब प्लान जो कर रहा हूं, मैं सोच रहा हूं कि आपके बुक से सारे क्वेश्चंस को निकाल के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट तैयार कर दूं कि भैया इन क्वेश्चन को मत छोड़ना। लेकिन एक यहाँ पे दिक्कत ये आ जाती है बच्चों के साथ, मैं बना के दे दूं, बच्चा पूरा डिपेंड उसी पे हो जाता है, और फिर उसके अंदर क्या होता है कि अगर उसमें से अगर कुछ क्वेश्चंस नहीं आए या बहुत कम ही क्वेश्चन आए या ना ही आए, तो बच्चे बोलते हैं सर ने जो पढ़ाया वो कुछ नहीं आया। इसलिए मैं उस क्वेश्चन को डरता हूं देने से कि कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊं, क्योंकि इंपॉर्टेंट सारे ही क्वेश्चंस हैं, लेकिन जो ट्रेंड है उसके हिसाब से मैं बताना चाहता हूं कि ये ये चीजें इंपॉर्टेंट है। अब मैंने टॉपिक्स बता दिए, ये टॉपिक अगर आप कर लेते हो तो कभी पेपर छूटेगा ही नहीं। जो CHAPTER लेबर नहीं कराया उसकी नहीं बात करते हैं। ओवरहेड, ओवरहेड के अंदर सर रेट्स करके जाने हैं, ओवरहेड रेट जो, जो है सर डिस्ट्रीब्यूशन करके जाना है, और डिस्ट्रीब्यूशन में भी कौन से वाला, इक्वेशन मेथड वाला, इक्वेशन वाला, इक्वेशन मेथड जो आपको पढ़ना है सर। इसके बाद आपका मशीन आवर रेट, इसके कुछ क्वेश्चंस मैं टिक करवाऊंगा जैसे मेरे पास आएगा। ये टॉपिक ओवरहेड है sir, most most important chapter, most most important chapter, इसमें से क्वेश्चंस आएगा ही आएगा, इसमें से थ्योरी भी हंड्रेड परसेंट आएंगे। टेन, टेन ईयर प्रैक्टिस करने चाहिए, बिल्कुल टेन ईयर को प्रैक्टिस करना चाहिए। ओरिजिनल कॉस्ट शीट क्या है और ओरिजिन कॉस्ट शीट क्या है सर, अब पता नहीं श्लोक ओरिजिन आप थ्योरी पूछ रहे हो या कॉस्ट शीट, क्वेश्चन क्लियर नहीं हो पाया मुझे। चलिए ओवरहेड के बाद आ जाते हैं प्रोसेस में। प्रोसेस अकाउंट के अंदर फिर हम उस पर भी आ जाएंगे। प्रोसेस अकाउंट के अंदर एक तो सिंपल है और एक है आपका डब्ल्यू आई पी वाला, वर्क इन प्रोग्रेस वाला। ऑनर्स वाले बच्चों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, मान लो ये तो आ ही गया आपके पेपर में, समझ लो आ गया ये आपके पेपर में, और ऐसा नहीं है कि प्रोग्राम वाले नहीं करेंगे, उसमें भी आ सकता है। प्रोग्राम वालों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, इसमें से आता है। इसके अंदर से क्या टॉपिक करना है, एक जो फुल क्वेश्चन है including abnormal loss, abnormal gain and normal loss वाला क्वेश्चंस करना है इसके अंदर से।
एक करना है आपको क्लोजिंग स्टॉक वाला, क्लोजिंग स्टॉक अकाउंट वाला, दो टॉपिक हो गए। तीसरा क्वेश्चन आपको इसमें से नहीं छोड़ना, that is profit and loss account वाला। बड़े बड़े क्वेश्चंस हैं, ये बिल्कुल भी आपको नहीं छोड़ना। ये हो गया सिंपल। वेटेड एवरेज के अंदर आपको W I P, W I P के अंदर लीफो, लीफो तो है नहीं शायद, एक ही है हमारा, फीफो है शायद आपके सिलेबस में, और एक वेटेड एवरेज, वेटेड एवरेज बोल रहे हैं बच्चे मिल नहीं रहा तो डेफिनेटली मैं कराऊंगा वेटेड एवरेज, ठीक है ना, ये दे दूंगा। तो ये है हमारे पॉइंट्स। इसमें दो मटेरियल वाला एक क्वेश्चन आता है, टू मटेरियल। ये सर इसमें से थ्योरी आएगा क्या? इसका थ्योरी जो पूछा जाता है ना, वो पूछा जाता है ज्वाइंट प्रोडक्ट और बाय प्रोडक्ट को लेके। ज्वाइंट प्रोडक्ट और बाय प्रोडक्ट इसमें से थ्योरी आता है। थ्योरी की अलग से शीट्स बनाई हुई है, अलग से वीडियो डाल दी है, उसके हिसाब से रहेगा। Sir operating cost sheet, operating cost sheet, operating cost sheet आपका सर्विस कॉस्ट को ही बोला जाता है, सर्विस कॉस्ट को ही बोला जाता है। इसके बाद आ जाओ सर, कॉन्ट्रैक्ट में क्या पढ़ना चाहिए सर, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में क्या पढ़ना चाहिए आपको? इसके अंदर एक तो सिंपल, सिंपल वाला, इसके अंदर maximum possible loss, maximum possible profit वाला लॉस मैंने कह दिया। एक आपको करना है एक्सक्लेनेशन कॉस्ट, एक्सक्लेनेशन कॉस्ट वाला। सर ये ना अभी तक मैं बार बार बोलता हूं करना है करना है करना है, लेकिन एग्जाम में नहीं आए, लेकिन इंपॉर्टेंट है ये, एग्जाम में आए नहीं, हो सकता है आपके एग्जाम में आ सकता है। और क्या करना है sir, two year contract plus balance sheet plus contractee account, ये कर लेना है आपको, ठीक है ना। Balance sheet plus contractee account, ये कॉन्ट्रैक्ट के अंदर कॉन्सेप्ट है जो कि आपको पढ़ना है। एक होता है ना कि CHAPTER पढ़ने से पहले इस CHAPTER में क्या-क्या पढ़ लेना चाहिए, वो मैं बताता जा रहा हूं। कॉन्ट्रैक्ट के बाद sir C cost reconciliation statement, CRS, एक आपको सिंपल क्वेश्चन करना चाहिए जिसके अंदर दे रखा होता है सारा डेटा, वो पढ़ना चाहिए आपको इसके अंदर से एक दो क्वेश्चन। और दूसरा, जब आपको ट्रेडिंग या प्रॉफिट एंड लॉस दे रखा हो फिर आपको सीआरएस बनाना हो। तीसरा, जब आपको कॉस्ट शीट बनाना हो।
और ट्रेडिंग पी एंड एल भी दे रखा हो, ये वाला इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, इसके अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है और लेंदी है जो इसमें से नहीं छोड़ना। एक क्वेश्चन आपका उसमें दे रखा है जिसके अंदर शायद मेरे ख्याल 2,25,000 यूनिट वाला है, आपके कॉस्ट शीट के अंदर ही बुक का ही क्वेश्चन है, 2,25,000 यूनिट ट्रेडिंग वाला इलिस्ट्रेशन ही है, वो मैंने करवा भी दिया है, वो इंपॉर्टेंट है, करके जाइएगा। उस टाइप के क्वेश्चंस बार बार पूछे जाते हैं, मैं बता भी देता हूँ। देखिए एक बार इलिस्ट्रेशन में आ, trading account P and L account बना रखा होगा और बाय साइड में सेल्स 2,25,000 यूनिट अप्रोक्स होगा वो। आगे चल के क्वेश्चंस है, नहीं इंपॉर्टेंट है भाई, लेबर है क्या, देखो क्वेश्चन नीचे दे रखा होगा कि कॉस्ट फिक्स है, उसका आधा पार्ट वेरिएबल है। एक बार दिखाओ, मैं देख लेता हूँ क्योंकि कई बार आया है एग्जाम में। ये रहा आपका, आपके बुक में 12.14 है, काफी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं एग्जाम में। 12.14 देखो नॉर्मल आउटपुट 2,25,000 दे रखा है आपकी किताब में, इसकी वीडियो भी मैंने करवा रखा है, आपको मिल जाएगा, तो इंपॉर्टेंट है, आप कर लीजिएगा। सर इसके बाद कौन सा CHAPTER है, सर्विस कॉस्ट। तो सर्विस कॉस्ट में दो ही टॉपिक हैं और वो दोनों करके जाएंगे आप। एक है आपका टन किलोमीटर और एक है पैसेंजर किलोमीटर, ये पूरा ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो ये कुछ एक चैप्टर्स आपके हैं जो कि एग्जाम में आता है और एग्जाम में करके जाना है। बाकी के चैप्टर्स जो मैंने शायद यहाँ नहीं कराया, joint product, by product, job batch costing, single output या इंटीग्रल नॉन इंटीग्रल, जो भी टॉपिक्स नहीं कराए हैं उसमें से थ्योरी आपके ज्यादा आने के चांसेस होते हैं। और ये जितने भी CHAPTER मैंने बताए प्रैक्टिकल। सर थ्योरी कितने मार्क्स का आएगा? आप उम्मीद कर सकते हैं कि 30 से 40 मार्क्स के बीच का थ्योरी आपके एग्जाम में आने के चांसेस बनते हैं, 30 टू 40, क्योंकि आपका पेपर फर्स्ट टाइम होगा कॉस्ट का ये, ठीक है ना, ये पेपर फर्स्ट टाइम होगा एनईपी वाले बच्चों का, सीबीसीएस वाले बच्चों का तो चलो चल ही रहा है। तो ये कुछ एक पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखना है। थ्योरी को बिल्कुल इग्नोर मत करना। कोई बच्चा बोलता है यार मैंने प्रैक्टिकल सारे कर लिए, सारी वीडियो देख ली, सारी क्लास कर ली, प्रैक्टिकल कर ली, अब तो मुझे कोई डर ही नहीं है, तो उस चीज को आप बिल्कुल ध्यान में मत रखिएगा।
आ, ये कौन से टॉपिक पे आ गए, कहाँ से करा था हमने, ये रहा। उस चीज़ को बिल्कुल भी ध्यान में मत रखिए कि सारी चीज़ें कर रखी है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, थ्योरी जरूर करना है। थ्योरी का मैंने पूरा बना रखा है स्टेटमेंट और उसको उसी हिसाब से आपको मैंने समझाया हुआ है, पूरी बुक की थ्योरी बना रखी है, उसमें समझाया हुआ है जल्दी जल्दी, क्योंकि थ्योरी मैं याद नहीं करा सकता। जैसे एबनॉर्मल लॉस क्या है, मैंने समझा दिया भाई एबनॉर्मल लॉस ऐसे होता है, ये होता है, ये, तो बस आपको माइंड में रिकॉल रहे कि एबनॉर्मल लॉस ये होता है, ताकि आप थोड़ा थोड़ा अपने लैंग्वेज में भी लिख पाओ। वो थ्योरी आपका पूरा डला हुआ है पूरे के पूरे बुक का। अब बात करते हैं सर एग्जाम में, जैसे कुछ बच्चों का कहना है कि सर तीस तारीख को एग्जाम है या जो भी आठ दस दिन बचा है, तो आप प्रिपरेशन जो है एग्जाम लिखने का, एक तो कॉस्ट का पेपर ना बहुत छोटा होता है, जैसे एफएम का पेपर आपको याद हो फाइनेंशियल मैनेजमेंट, तो मैं नहीं समझता कि उसके लिए तीन घंटे कम पड़ जाते हैं बच्चों के लिए, क्योंकि अगर आपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पेपर दिया है तो तीन घंटे से पहले ही आपका पूरा का पूरा अटेम्प्ट हो जाता है। उसके पीछे रीजंस होते हैं कि टू द पॉइंट आंसर देना होता है, बहुत बड़े बड़े इसको लेजर नहीं आया। कॉर्पोरेट अकाउंट बोलोगे ना सर तीन घंटे में नहीं होगा जी तुमसे तीन घंटे में, लेकिन एफएम का मैंने बताया था आपके तीन घंटे से कम में पेपर अटेम्प्ट हो जाएगा। और बहुत बच्चों का ऐसा भी हो गया सर हमारे तो ढाई घंटे में खत्म हो गया था पेपर, जो करा था वही देखा हुआ है। सेम है, यही रहता है कॉस्ट का नेचर। कॉस्ट का पेपर भी इतना बड़ा नहीं आता जिसके अंदर आपको बहुत ज्यादा टेंस्ड होना है। हाँ, अगर आपने थ्योरी अच्छे से कर रखी है तो आप ढाई से पौने तीन घंटे में अपना पेपर बहुत रिलैक्स होके करोगे तो कर लोगे। एक क्वेश्चन कॉस्ट शीट, एक क्वेश्चन रिकंसिलेशन, एक क्वेश्चन प्रोसेस का, एक क्वेश्चन मशीन आवर रेट का खत्म। मशीन आवर रेट भी बहुत अच्छे से आता है, तो आपने देखा प्रैक्टिस अगर किया हो तो ज्यादा टाइम नहीं लगता है आपको। तो आप सभी स्टूडेंट को मैं यही कहना चाहूंगा, आपके कोर्स में सभी क्वेश्चंस के अंदर स्टार लगा दिए गए हैं, सभी क्वेश्चंस के टॉपिक्स डाल दिए गए हैं, आपको पीडीएफ भी उसके अंदर डाल दिया गया है कि भैया इस इस तरीके से पढ़ना है। अब जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वाली पीडीएफ है, मैं वो कोशिश करूंगा कि मैं वो एक बना दूं, हर एक CHAPTER में से लगे जिसके अंदर पूरा का पूरा CHAPTER कॉन्सेप्ट कवर हो, हर एक CHAPTER से दो दो चार चार क्वेश्चंस निकाल के वो मैं कोशिश करूंगा आपको प्रोवाइड करने का। तो ये रहेगा आपका सर। सर ये पूरा का पूरा आपका कॉस्ट का था। आपके जितने भी बच्चे लाइव में देख रहे हैं अभी एप्लीकेशन पे, सभी के कोर्स में सब कुछ अपडेटेड है। अगर कोई स्टूडेंट जिसको लगता है कि सर दस दिन में नहीं हो सकता, तो दस दिन के हिसाब से पूरा वीडियो बनाया हुआ है। मैं तो उन बच्चों को बोलना चाहता हूं कि आप क्विट मत करिएगा, जो भी बच्चा देख रहा है अभी आप क्विट मत करिए। अभी आपके पास आठ से दस दिन जो भी बचा हुआ है, what ever call कर लो आप, सात दिन आठ दिन, क्विट नहीं करना। आपको यूट्यूब पे सारी क्लासेस अवेलेबल है, यूट्यूब पे कर सकते हो। अगर यूट्यूब पे आपको सिस्टमेटिक नहीं लग रहा, जिन बच्चों ने अभी पढ़ना स्टार्ट किया है, मैं कहूँगा कि वो क्या करें, वो नॉर्मल कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उससे एक फ़ायदा होगा। मैं आपके लिए इतना कर सकता हूँ कि इसकी वैलिडिटी एक साल की करा देता हूँ मैं आपके लिए, जिससे होगा क्या, आप एक रिस्क तो ले ही रहे हैं। रिस्क के केस के अंदर आप अभी पढ़ेंगे, आप सोच रहे हैं कि पेपर को दें ना दें, इससे अच्छा थोड़ा पढ़ के दे देंगे। अगर नहीं भी होता तो अगली क्लास मैं लाइव पढ़ाऊंगा, जिसका कोई चार्ज नहीं ले रहा मैं आपसे, ठीक है ना। और एप्लीकेशन पे सारी के सारी क्लासेस होंगी। तो ये चीज़ें मैं आपको बस बताना चाह रहा था कि आप एक अच्छे तरीके से स्टडी कर लीजिए। अगर आपका कुछ भी क्वेरी आता है, कुछ भी डाउट होता है, उसके लिए डेडिकेटेड नंबर रहता है। अगर बाय करने में कोई दिक्कत आ रहा है, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उसके हिसाब से आप करिए। Thank you so much. तो ये ब्लूप्रिंट आपका जो भी सब्जेक्ट से रिलेटेड मैंने बनाया, आपको बस हेल्प मिले ज़्यादा से ज़्यादा, क्या टॉपिक करना है नहीं करना है उससे रिलेटेड है। चलिए।